प्रिय छात्रों, आज हम क्लास नाइन्थ जो हमारी इंग्लिश की बुक है BEEHIVE, उसका चैप्टर फर्स्ट है यहाँ, उसके वर्ड meaning हम देखेंगे ताकि आप जब लेसन पढ़ो तो आपको इजी वे में समझ में आ जाए। ठीक है, आपको इस चैनल पर पूरी बुक जो है अ, हिंदी में सरल तरीके से जो है उसको कन्वर्ट करके समझाया गया है। देखिए यहाँ लिखा है thefuntheyhad, ये पहला चैप्टर है अपना नाइन्थ में। वह मज़ा जो उन्होंने किया, ये मौज जो उन्होंने की। रेगुलर, क्या लिखा है? रेगुलर। तो रेगुलर का होगा यहाँ पर नॉर्मल, या अपन कह सकते हैं सामान्य, साधारण चीज़ है ना, सामान्य। वेस्ट, वेस्ट मन बेकार, व्यर्थ, यूजलेस। ठीक है, पैटर्न, तो पैटर्न का मतलब ढांचा, अपन डिजाइन भी कह सकते हैं उसको। सेक्टर, ठीक है, सेक्टर माने भाग उसका, ठीक है, पार्ट भी कह सकते हैं उसको। फिर लिखा है वर्स, नेक्स्ट क्या है? वर्स। वर्स का मतलब अच्छा नहीं होना, खराब होना, not better. ठीक है, लोफ्टी, लोफ्टी वर्ड जो लिखा है इसका मतलब होता है बड़ा या शानदार, ग्रैंड। बेच, है ना, अपन शर्त लगा देना अपन कोई भी बेट, तो to make a bet, bet का मतलब किसी की शर्त लगाना। रियल, है ना, बोलते ना अपन रियली, तो रियल, रियल का होगा वास्तविक, है ना, एक्चुअल। ठीक है, एग्जिस्ट, एग्जिस्ट माने होना, तो मौजूद होना या हेपन। ठीक है, स्कॉर्नफुली, स्कॉर्नफुली मतलब एकदम से नफरत से देखना, घृणापूर्वक, तो पेनफुली या हेटफुली। डिस्प्यूट, डिस्प्यूट माने मतभेद करना, है ना, अंतर करना उसमें। डिसएग्री, नाराजगी भी कह सकते हैं अपन। शाउटिंग, है ना, जोर से आवाज निकालना, चिल्लाना, स्क्रेम करना, स्क्रेमिंग जैसा। फ्रैक्शन, ठीक है, फ्रैक्शन का मतलब होता है उसका अंग या भाग, अगर है ना, पोर्शन भी कह सकते हैं अपन। इमेजिन करना, कल्पना करना, है ना, तो सपोज, मान लेना, कल्पना करना उसका। फॉल्ट, तो फॉल्ट में होता है कोई भी फॉल्ट हो जाता है ना तो मतभेद होना, सॉरी दोष होना, प्रॉब्लम, फॉल्ट माने प्रॉब्लम होना। ठीक है, फिर लिखा है पैटर्न, क्या लिखा है? पैटर्न, पैटर्न माने डिजाइन या उसका ढांचा अपन कह सकते हैं। इंसर्ट, है ना, इंसर्ट करने का मतलब ये है कि डालना किसी चीज में, उसको रखना, एक स्लॉट होता है उस खांचे में अपन किसी चीज को डालते हैं, तो पुट। फ्लैशिंग, है ना, फ्लैशिंग का यहाँ होगा शाइनिंग, फ्लैशिंग का शाइनिंग होगा, चमकना। सेटिस्फैक्ट्री, है ना, संतोषजनक, फेयर या गुड। बीनीथ, है ना, बीनीथ का होगा नीचे को कहते हैं अपन, अंडर या बिलो, ठीक है, नीचे। क्रिंकली, तो क्रिंकली मतलब होता है कि बहुत सारे मुड़ा होना, तो बहुत मुड़ा हुआ, तो उस उसमें क्या है कि बुक है जो बहुत मुड़ी हुई है, उसके पन्ने जो है, पेज जो सब मुड़े हुए हैं, तो विथ मेनी फॉल्ट्स, है ना, कई सारे उसमें फोल्ड पड़ गए, फोल्ड हो गई वो। लिट अप, लिट अप माने चमकना, लाइटेड होना, प्रकाशित होना, तो शोन।
प्लेंटी, है ना, प्लेंटी माने ढेर सारा है, बहुत सारे, तो मेनी। एटिक, तो एटिक क्या होता है कि यहाँ हमने लिखा है कि अटारी, क्या लिखा है? अटारी। तो a space just below the roof, छत के नीचे सामान वामान रखने के लिए हम लोग उसको बनवा देते हैं, और ताकि जहाँ पर जो हमारा सामान पड़ा रहे, छत के जस्ट नीचे वाला भाग होता है जिसको अपन एटिक कहते हैं। और उसको जो है चढ़ा वगैरह के नीचे भी हम कई बार जो है सीढ़ियों के नीचे भी हम जगह होती है जहाँ सामान रखते हैं, तो space just below the roof, ठीक है, छत के नीचे वाला भाग जहाँ पर हम सामान रखते हैं। साई, है ना, साई मतलब एक आवाज़ होती है जो आह भरते हैं ना अपन, तो डीप रिलीफ, गहरी श्वास, ठीक है। आफुली, है ना, आफुली का मतलब भयानक रूप से, सीरियसली या टेरिबली। नेक्स्ट है गियर्ड। तो गियर्ड का मतलब होता है गियर, मतलब ना अपन जो गियर होता है ना गाड़ी को, इस प्रकार से सिस्टम में गियर होते हैं, तो adjusted to a particular level, है ना, विशेष स्तर पर उसको, उस लेवल में उसको एडजस्ट करना क्या कहलाएगा? गियर कहलाएगा, गियर्ड। या एडजस्ट टू द स्पीड, उसकी स्पीड को सही करना, ये गियर कहलाता है। स्लॉट, स्लॉट का मतलब वो खांचा होता है, वो होल या की होल कह सकते हैं अपन, छेद होता है, जैसे कि अपने सीपीयू वगैरह में होता है ना, मेमोरी कार्ड वगैरह के लगाने के लिए पिन ओपन पेन ड्राइव लगाते हैं, वो छेद, स्लॉट। मिलियन, तो मिलियन का मतलब होता है टेन लैक्स, दस लाख। गैस करना, है ना, तो गैस माने एज्यूम माने अनुमान लगाना, अंदाज लगाना। डिसअपॉइंटेड, डिसअपॉइंटेड मतलब निराश हो जाना, अनहैप्पी, ठीक है। ब्लैंक आउट, क्या वर्ड है? ब्लैंक आउट। तो ब्लैंक बना होना बिल्कुल खाली होना, साफ हो जाना। Got plain without any writing, जिसमें कुछ भी लिखा हुआ नहीं होता, जैसे कंप्यूटर सिस्टम वगैरह में अपन कोई चीज़ डिलीट हो जाती है ऐसा, तो ब्लैंक आउट। किड्स, किड्स माने वो छोटे छोटे बच्चे जो स्मॉल चिल्ड्रन कहलाते हैं, ठीक है। फनी, फनी का होगा इंटरेस्टिंग, रोचक, मजेदार, है ना। नॉनशेंटली, तो नॉनशेंटली का मतलब होता है नॉन शोइंग मच इंटरेस्ट, मतलब कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाना, अनिच्छा करना, है ना, उदासीन हो जाना, ठीक है। अर्थमेटिक, तो अर्थमेटिक क्या है कि इसको अंकगणित कहते हैं हम। A subject which provides the study of numbers, ठीक है, एक सब्जेक्ट जिसमें हम अध्ययन करते हैं संख्याओं का, वो अंक गणित कहलाता है अपना, अर्थमेटिक कहलाता है, ठीक है। तो ये जो वर्ड meaning थे इनको आप एक दो बार और पढ़ लीजिए ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, और इस चैनल पर अपन इस पूरी बुक को डिस्कस करेंगे, ठीक है। मेरे साथ बने रहिए। Thank you.